हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. मैं हूं शाहनवाज़ खान और आप देख रहे हैं Kool Star Tech. दोस्तों आज आ गए हैं हम एक और नई वीडियो लेके। दोस्तों आज हम कुछ बेसिक्स सीखेंगे कोल्ड स्टोर के बारे में। तो देखिए दोस्तों, आज हम देखेंगे कि Cold Room किसे कहते हैं, Cold Storage किसे कहते हैं, Walk in Chiller और Walk in Freezer, ये चार चीज़ें हैं। इनको किस चीज़ में यूज़ किया जाता है और इनके अलग अलग नाम क्यों होते हैं वो हम आज देखेंगे। और साथ ही दोस्तों देखेंगे कि Cold Room कितने प्रकार के होते हैं और Cold Room में क्या क्या चीज़ हम स्टोर कर सकते हैं। तो चलिए आइए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों देखेंगे हम Cold Room में और Cold Storage में क्या फ़र्क होता है। दोस्तों Cold Room में और Cold Storage में क्या फ़र्क है ये देखेंगे। दोस्तों जो मीडियम साइज़ का होता है उसको Cold Room बोलते हैं, और जिसमें लंबे समय के लिए सामान रखा जाता है, स्टोर करके रखा जाता है, जो बड़े बड़े कोल्ड स्टोर होते हैं उसको हम कोल्ड स्टोर बोलते हैं। तो दोस्तों इसमें सिर्फ यही फ़र्क है Cold Room में और Cold Storage में। Cold Storage में जो होता है हम सामान जैसे स्टोर करके रखते हैं, जैसे कि आपने देखा होगा आलू का कोल्ड स्टोर होता है, प्याज का कोल्ड स्टोर होता है, जो बड़े बड़े स्टोर होते हैं जिसमें सामान स्टोर करके रखा जाता है उसको Cold Storage कहा जाता है। और Cold Room जो हम डेली बेसिक में यूज़ करते हैं, थोड़े समय के लिए, थोड़े कम समय के लिए यूज़ करते हैं, Cold Room में सामान रखते हैं, वो होता है कोल्ड Cold Room. तो दोस्तों जैसे कि हमारा Cold Room जो है, Cold Room दो तरह के होते हैं, एक होता है Chiller Room और एक होता है Freezer room. तो दोस्तों Chiller Room जो होता है आपका वो होता है दोस्तों दो डिग्री से लेके आठ डिग्री के बीच का टेम्परेचर जो होता है, जो प्लस में टेम्परेचर होता है दो डिग्री और आठ डिग्री जो टेम्परे Cold Room में टेम्परेचर होता है वो होता है Chiller Room, उसे Chiller Room कहते हैं दोस्तों। और जो माइनस एट्टीन टेम्परेचर से लेके तो माइनस ट्वेंटी टू टेम्परेचर जिसमें रहता है दोस्तों डिग्री दोस्तों, वो होता है माइनस का रूम। ये देखिए दोस्तों Chiller Room में दो डिग्री से आठ डिग्री का टेम्परेचर रहता है, और माइनस रूम में जो होता है, जो Freezer room होता है उसमें माइनस एटीन डिग्री से लेके तो माइनस ट्वेंटी टू डिग्री टेम्परेचर चलता है। तो दोस्तों जो हमारा Chiller Room रहता है उसमें हम क्या क्या रख सकते हैं दोस्तों, उसमें हम रख सकते हैं एक का कोल्ड स्टोर होता है दोस्तों, फ्रूट्स का होता है, वेजिटेबल्स वेजिटेबल्स का होता है, बटर का होता है, बटर का होता है। दोस्तों और जितने भी जो होते हैं मतलब कि जो प्लस डिग्री में टेम्परेचर जिसमें यूज़ करते हैं, जैसे कि मिल्क है, मिल्क भी है, जो प्लस डिग्री का टेम्परेचर जिसमें आठ दो डिग्री से आठ डिग्री का टेम्परेचर मेंटेन करना रहता है, जो सामान रखते हैं जिसमें हम फ्रेश रहता है सामान, तो वो होता है ये Chiller Room में रखते हैं। और जो दोस्तों जो माइनस रूम होता है अपना, माइनस रूम में जैसे कि दोस्तों रखते हैं चिकन्स रखते हैं दोस्तों, chicken, ice cream, foods, sea foods होगा, मतलब जो माइनस टेम्परेचर में जिसका जो भी प्रोडक्ट का ज़रूरत हमें माइनस टेम्परेचर चाहिए पड़ती है स्टोर करने के लिए, तो वो सब सामान हम Freezer room में रखते हैं। और जो प्रोडक्ट के लिए हमें प्लस डिग्री का टेम्परेचर चाहिए पड़ता है वो हम प्लस के Cold Room में रखते हैं। तो दोस्तों ये फ़र्क होता है Chiller Room में और Freezer room में। दोस्तों सामान तो बहुत सारे रखते हैं, मैं इसलिए आप बताऊँगा तो लिस्ट बहुत लंबी हो जाएगी, बट दोस्तों ये सामान जो मैं आपको सिर्फ समझाने की वजह से बता रहा हूँ कि जो प्लस का टेम्परेचर के लिए जो सामान यूज़ होते हैं वो हम Chiller Room में रखेंगे, और जो माइनस टेम्परेचर चाहिए पड़ता है जिन चीज़ों को उसको हम Freezer room में रखेंगे। दोस्तों ये फ़र्क होता है Chiller Room में और Freezer room में। दोस्तों कोल्ड स्टोर दोनों सेम होते हैं, बस उसमें जो कोल्ड स्टोर के पैनल के साइज़ होते हैं वो अलग होते हैं, उसमें जो मशीन जो लगती है इंडोर आउटडोर यूनिट्स लगते हैं वो अलग लगते हैं। बाकी कोल्ड स्टोर उसको भी कोल्ड स्टोर बोलते हैं, और मतलब माइनस के टेम्परेचर वाले को भी कोल्ड स्टोर बोलते हैं और प्लस टेम्परेचर वाले को भी कोल्ड स्टोर बोलते हैं, बट टेम्परेचर में थोड़ा उसमें फ़र्क होता है। और दोस्तों आपने देखा होगा कि बहुत सा बोलते हैं कि Walk in Chiller और वॉक इन फ्रीज़र, तो आप ये सोचेंगे दोस्तों Walk in Chiller किसे बोलते हैं, वॉक इन फ्रीज़र किसे बोलते हैं, तो वो भी मैं बता देता हूँ आपको। दोस्तों जैसे कि मैंने आपको ये बताया था ये Cold Room में Chiller Room होता है, तो दोस्तों इसी को ही दोस्तों इसको ही Walk in Chiller बोला दोस्तों। बट इसमें क्या होता है, इसका चिलर Walk in Chiller का साइज़ थोड़ा और ज़्यादा छोटा होता है, इसलिए इसको Walk in Chiller बोला जाता है। और सेम इसी तरह दोस्तों जो वॉक इन फ्रीज़र होता है दोस्तों, जो वॉक इन फ्रीज़र होता है वो भी Freezer room की तरह ही होता है, बट इसका भी साइज़ थोड़ा छोटा होता है, इसलिए Walk in Chiller और वॉक इन फ्रीज़र बोला जाता है। तो दोस्तों आज की आज की वीडियो में मैंने सिर्फ इतना बेसिक आपको ये बताने की कोशिश करी है कि Cold Room में, कोल्ड स्टोर में जो Chiller Room होते हैं उसमें क्या-क्या प्रोडक्ट रखते हैं, उसमें टेम्परेचर कितना होता है, और Freezer room जो हमारा होता है Freezer room में कितना टेम्परेचर होता है, उसमें क्या-क्या प्रोडक्ट रख सकते हैं। तो ये फ़र्क होता है Chiller Room का और Freezer room का। I hope कि दोस्तों आपको वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।